Bond yields versus interest rate. आप लोगों को पता है कि bonds जो है वो डेट इंस्ट्रूमेंट होता है, एफडी की तरह उस पर आपको ब्याज मिलता है, तो वो तो इंटरेस्ट हो गया। तो फिर ये bond yield kya hota hai? आज इस वीडियो में मैं आपको एग्जांपल के थ्रू मेरी स्क्रीन पे मैं आपको दिखाऊंगा कि bonds में इंटरेस्ट क्या होता है और yield kya hota hai और दोनों का आपस में क्या रिलेशन है। तो आइए मेरी स्क्रीन पे आते हैं और शुरू करते हैं। तो सबसे पहले जैसे आप गूगल में जाके आप, आपका अगर कोई भी बॉन्ड का कोई प्लेटफॉर्म है, जैसे मैं ज़ीरोधा का कॉइन में यूज़ करता हूँ, बाय the way Zerodha में अकाउंट नहीं ओपन किया तो नीचे आप ओपन कर सकते हैं। तो इसमें यदि मैं अपने डैशबोर्ड में जाऊँ जहाँ पे हम लोग गवर्नमेंट के, ये देखिए जी सेक जो दिखाई दे रहा है, यहाँ पे आप bonds बाय कर सकते हैं। तो मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये जी ओ आई यानी गवर्नमेंट ऑफ India यानी भारतीय सरकार के bonds जो हैं वो अभी तीन bonds अवेलेबल हैं। आ, एक ये जो है वो 7.17% यानी 7.17% के गवर्नमेंट सिक्योरिटी बॉन्ड जो कि 2030 में, जैसे आपकी एफडी मैच्योर होती है उस तरह से 2030 में मैच्योर होंगे। तो ये interest rate है इसका, और ये जीएस मतलब गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़, और ये उसका जो है वो डेट है, ठीक है। अभी ये इसके सामने जो है ये इसकी ओपनिंग डेट है। ये एफडी ऐसे नहीं होता कि आप कभी भी जाके खरीद सकते हैं। ये जैसे शेयर मार्केट में आईपीओ आता है उस तरह से ये चीज़ें जो है ये मार्केट में लाई जाती है समय समय पर, और एक स्पेसिफिक पीरियड होता है, आपको उस पीरियड में जाके ही आपको ख़रीदना होता है। तो जैसे ये जो बॉन्ड यहाँ आप देख रहे हैं ये 20 तारीख को आठ, आठ बजे शाम के 8 बजे से पहले पहले आप इसे खरीद सकते हैं। कितनी यूनिट खरीद सकते हैं वो यहाँ पे है, ऑर्डर प्लेस करने के लिए यहाँ पे है। लेकिन हमको यहाँ जो डिस्कस करना है वो ये है कि देखिए ये जो लिखा है ना, ये है 7.17% आपको ब्याज मिलेगा। यानी जब ये पहली बार बॉन्ड जब ये लाया गया था मार्केट में, पहली बार फर्स्ट टाइम, हम्म, जैसे अभी आप देख सकते हैं कि ये बॉन्ड जो है ये न्यू बॉन्ड है। पहली बार जब आपके पास ये बॉन्ड लाया गया, जैसे ये नया बॉन्ड है और ये है 2037 में, यानी अभी आपने ख़रीदा और 2037 तक अगर आप पकड़ के रखेंगे तो हर साल आपको जो है 7.15 यानी 7.15% आपको ब्याज मिलेगा। और ये ही यहाँ पे मेंशन है। तो ये जो होता है ये आपके सामने इसमें जो है, क्योंकि ये पुराने bonds हैं, ये अभी न्यू बॉन्ड आया है, ठीक है। तो पुराने bonds में देखिए ये जो लिखा है ये interest rate है, मतलब ये ब्याज है। लेकिन आप यहाँ पे देखेंगे तो ये इंडिकेटिव yield है, तो ये बॉन्ड की yield है। अब ब्याज और yield में आप देखेंगे तो फ़र्क है। देखिए ब्याज जो है वो 7.17% है, लेकिन yield जो है वो 7.06% है। अब ये yield कम क्यों है, अब इसका मतलब समझिए। देखिए होता क्या है, मान लीजिए आपने 100 रुपये जो है वो आपने एफडी में डाले और उन्होंने आपको बोला कि आपको 7% ब्याज देंगे, तो वो interest rate है, ठीक है। अब आप एफडी को एंड तक होल्ड करते हैं और जब एफडी का टाइम ख़त्म होता है तो आप निकाल लेते हैं 7% के साथ। बिल्कुल ऐसा ही bonds में होता है। bonds का एक interest rate होता है, जैसे ये नया बॉन्ड है, इसका interest rate जो है, और जब वो शुरू होता है तो interest rate और yield सेम होता है। yield का एग्जैक्टली कॉन्सेप्ट क्यों चेंज होता है वो मैं आपको बताऊंगा। तो जब वो शुरू होता है दोनों सेम होते हैं। जैसे यहाँ पे 7.15 से ये स्टार्ट कर रहे हैं क्योंकि ये न्यू जीएस सिक्योरिटीज बॉन्ड है, ठीक है। अब ये जो बॉन्ड है इसमें खास बात जो है, जो कि एफडीज वगैरह में नहीं होती है, वो ये है कि इसमें से आप कभी भी एग्जिट कर सकते हैं, यानी इसमें से कभी भी निकल सकते हैं। अब कैसे निकल सकते हैं? तो ये bonds जो हैं ये हमारे भारतीय शेयर बाजार में जो हमारे एक्सचेंजेस हैं एनएसई और बीएसई, उन पे लिस्ट हो जाते हैं, ठीक है। तो जैसे ही आप ये खरीदेंगे तो ये आपके जो डिपॉजिटरी होता है, जैसे मेरे केस में ये ज़ीरोधा के पास है। जैसे अगर आप अभी आ, मैं आपको यहाँ पे अगर मैं यहाँ पे मैं दिखाऊँ काइट में जाके और मैं मेरे होल्डिंग्स में अगर यहाँ मैं जाता हूँ देखिए, तो ये मैंने कुछ दिन पहले जो है आप यहाँ पे अगर मैं सॉर्ट करूँ तो ये देखिए, ये मैंने पचास हज़ार कुछ के मैंने bonds खरीदे थे, पचास हज़ार छः सौ इक्यावन के, ठीक है। अब इनका नाम जो है ये आपको थोड़ा सा जब आप लेंगे तो पता लगेगा, लेकिन मैं आपको थोड़ा सा समझाता हूँ। सिक्स नाइन्टी नाइन मतलब six point nine nine percent interest वाले, जीएस मतलब गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़, और ये जो है ये मैच्योर होंगी 2026 में, ठीक है। तो इस तरह से इनका नाम डिसाइड होता है। देखिए ये भी गवर्नमेंट सिक्योरिटी है, ये 7.54 यानी सात दशमलव पाँच चार परसेंट का रिटर्न देने वाली गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ है जो 2036 तक जो है वो बनेगी। तो इस तरह से आपकी ये डीपी में आ सकता है। अब इसे आप कभी भी बेच सकते हैं एनएसई में या बीएसई में, और आप चाहें तो वहाँ से खरीद भी सकते हैं, लेकिन पहली बार जब नया नया आता है तब आपको यहाँ से खरीदना पड़ता है, ठीक है। अब ये वाले जो बॉन्ड हैं ये आप जो है वो आपका जो ब्रोकर है, कोई भी ब्रोकर हो, वहाँ से भी आप खरीद सकते हैं, ठीक है। तो जब ये बॉन्ड शेयर मार्केट में ट्रेड करते हैं, ठीक है, अब क्या होगा, आ, आपका मान लीजिए सौ रुपये का कोई एक बॉन्ड है और जिस पे सात परसेंट का ब्याज आपको जो है वो मिलने वाला है, ठीक है। तो जैसे जैसे टाइम बढ़ता जाएगा तो सात परसेंट में से कुछ परसेंट जो है वो प्राइस उस आ, ब्याज का कुछ हिस्सा उस प्राइस में ऐड होता जाता है। मान लीजिए कि एक कोई बॉन्ड है जो छः महीने पहले मैंने सौ रुपये में एकदम फ्रेश लिया था, अब छः महीने में ऑलरेडी सात परसेंट का आधा पैसा तो मिल चुका होगा, राइट। तो, तो यानी सात का साढ़े तीन रुपये तो लगभग मिल चुका होगा। तो उस समय उस बॉन्ड का प्राइस सौ रुपये नहीं होगा, उस बॉन्ड का प्राइस एक सौ तीन रुपये होगा, मतलब एक सौ तीन रुपये पचास पैसे या मोटा मोटा एक सौ तीन एक सौ चार के बीच में होगा, ठीक है। अब कोई उस समय अगर मार्केट से जाके वो बॉन्ड खरीदता है तो उसको आ, आपको ब्याज तो सात परसेंट ही मिल रहा है, लेकिन उसने खरीदा एक सौ तीन रुपये में। तो इस तरह से जब बॉन्ड का प्राइस ऊपर चला जाता है, मान लीजिए बॉन्ड का प्राइस जो है वो चढ़ के हो गया सौ की बजाय एक सौ बीस रुपये, पहले सौ रुपये पे सात परसेंट मिल रहा था उसको, राइट, यानी सात रुपये मिल रहा था। अब उसका प्राइस एक सौ बीस हो गया है, लेकिन मिल उसको फिर भी वही सात रुपये ही रहा है, क्योंकि उसकी इंट्रिंसिक जो वैल्यू है, जो एक्चुअल वैल्यू है वो सौ रुपये है। तो जब बॉन्ड का प्राइस बढ़ जाता है तो अब, अब जैसे एक सौ बीस पे सात रुपये मिल रहा है, ये इसका इंडिकेटिव yield है कि भाई कितना मिल रहा है। तो, तो, तो आप सात सौ को अगर 120 से डिवाइड कर देंगे तो वो आपका इंडिकेटिव yield निकल के आता है। तो अगर बॉन्ड का प्राइस ऊपर जा रहा है तो yield कम होती चली जाती है। लेकिन अगर किसी कारणवश मान लीजिए कि मार्केट में उस बॉन्ड की डिमांड ख़त्म हो गई और बहुत लोग बेचने आ गए, बेचने आ गए, जैसे आपने सुना होगा अदानी वगैरह के साथ हुआ था कि कि विदेशों में उनके जो बॉन्ड जो उन्होंने इशू किए थे बहुत लोग सेल करने आ गए थे तो बहुत गिर गए थे। तो वही सौ रुपये का बॉन्ड अगर नब्बे रुपये पे आ गया तो भी आपको वो साल का उसका सात रुपये ही मिल रहा है, अगर सेवन परसेंट का है तो, राइट। तो पहले सौ रुपये पे सात रुपये मिल रहा था तो आपको सात परसेंट जो है वो yield थी। अब नब्बे रुपये पे सात परसेंट मिल रहा है तो आपकी yield सात परसेंट से ज़्यादा हो गई, साढ़े सात आठ जितना भी आप कैलकुलेट कर लें। तो बॉन्ड एक्सचेंजेस में ट्रेड होता है, उसका प्राइस ऊपर नीचे चढ़ता है, और क्योंकि उसका जो रिटर्न जो मिलना है वो तो आपके सामने फिक्स है, क्योंकि ये आपको जो लिखा है कि भाई जैसे सौ रुपये का अगर इनिशियली किसी ने लिया है तो सौ रुपये पे सात रुपये सत्रह पैसे आपको मिलेगा, ये जो है ये। लेकिन अगर उसका भाव चढ़ गया है, जैसे अभी मैं यहाँ पे एग्जांपल में अभी भाव देखूँ, ये प्लेस ऑर्डर वाला जो है इस पे अगर मैं क्लिक करूँ तो देखिए ये सौ यूनिट का जो है वो दस हज़ार है, यानी एक यूनिट कितने की थी, एक्चुअली एक यूनिट सौ रुपये की थी, ठीक है। तब ये सौ रुपये की एक यूनिट थी, लेकिन इस समय भाव एक सौ छः रुपये और नब्बे पैसे हो गया है। तो अगर ये भाव सौ रुपये होता तो आपको एग्जैक्टली 7.7 परसेंट रिटर्न मिलता, क्योंकि पैसा आपको सात रुपये सत्रह पैसे ही मिलना है एक यूनिट पे, यानी सौ रुपये पे सात रुपये सत्रह पैसे। लेकिन अब वो एक सौ छः रुपये नब्बे पैसे में आप खरीदेंगे तो भी आपको सात रुपये सत्रह पैसे ही मिलेगा। तो आपको कितना परसेंट आपको रिटर्न मिला, वो परसेंट है ये सेवन पॉइंट ज़ीरो सिक्स। तो आया समझ में? ब्याज जो है interest rate एक बार डिफाइन कर दिया है, लेकिन जो बॉन्ड है उसका भाव मार्केट में हम खरीद और बेच सकते हैं, उसका भाव ऊपर नीचे होता है। उसका भाव ऊपर जाता है तो yield गिरती है, उसका भाव नीचे जाता है तो yield ऊपर चढ़ती है। आई होप आपको समझ में आया होगा yield और interest rate या yield और ब्याज के बीच में क्या फ़र्क होता है। और uh, जब मार्केट में yield ब्याज से ज़्यादा हो जाए वो अच्छा टाइम है कि आप बॉन्ड खरीदें, और जब yield ब्याज से थोड़ा नीचे चली जाए तो इतना अच्छा टाइम नहीं होता है बॉन्ड खरीदने के लिए। तो I hope ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा हो। हेल्पफुल रहा हो तो एक थम्स अप कीजिएगा। Thank you, bye bye.